हम पहले भी कहे थे कि बिहार जो है इस बार चौकाने वाला रिजल्ट देख शात्रा महीने में कोई पेपर लीख हुआ था गया और इसी को कहते हैं असल माफिया राज अदबुद है भाई सरकार बदलते ही भाजपा जैसे आगी सरकार में एडमिट कार्ड के पीछे आंसर ल सब्सेटर बहुद जो लो माफिया आज खटम करने की वाहतं करते हैं लेकिन सब्सक्राय में अगया हो गया है का इसान सब्सक्राइब भारत सरकार में इसके बद्द्दी इंको मिला चैनली साट्व करते हैं केंदर सरकाल को हमारे कौन सा ऐसा काम कर दिया कार खाना केंदर सरकान ने यहां लगवाया है हम लोग शत्रा महिने थे तो पच्छास हजार करोर का M.E.U. निवेश जो है इन्वेस्पेंट उसका हम लोग उने करवाया था मुंबई में देखें लोकतंत्र का जो सबसे बड़ा महापर्व जो है उसकी शुरुवात हो रही है और हम लोग बहुत ही कॉन्फिडेंट है और पूरी तयारी हम लोगों की हो चुकी है कि और हम पहले भी कहे थें कि बिहार जो है इस बार चौकाने वाला रिजल्ट देगा हाला कि बहुत सारे टीवी चैनलों ने अपना सर्वे किया है उनका काम है उनका प्रोफेशन है लेकिन चौकाने वाला शर्ब दिसलिए हम कह रहे हैं कि जो अंडर करेंट जो है लोगों में है खासवर पर बिहार के लोगों और दो चीज़े देखने है 17 साल ने धश्राम और दूसरा केंदर सरकार के दस साल में विहार की ले क्या किया है दखी स्पेशल कटिज मेला कोई भी स्पय काम जो है बीस पीकि सर्कार ने की सरकार कोई काम नहीं किया जिसका क्रिटिसिजम मानने मुख मंत्री जी उनके अन्य मंत्रियों भी किया और हम लोगों का तो पुराना जो मांग रहा जो हम लोगों ने आरक्षन बरहाया था महागडबंधन के लोगों ने जो 75% की जो सीमा की थी भाई उसको कि शेडियूल नाइन में करने का वह भी कोई काम नहीं किया अब भाजपा में जाते ही मुख मंत्री जी कुछ बोल नहीं पा रहे हैं हाला कि अभी वावक है हम उनकी मजबूरियों को समझ रहे हैं कि कॉम्प्रमाइज करना पड़ता है लेकिन जो काम हम लोगों ने किया जिस समर्थन सब लोगों ने दिया कम से कम वो तो आरक्षन को शेड्यूल लाइन में करना चाहिए था उस पर भी कोई चर्चा नहीं करते यह लोग ना 15 लाक रुपे आए क्या हुआ नहीं हुआ इसके बारे में भी कोई चर्चा ने पूरे भारत सरकार में जितनी पक्की नौक या सरकारी नौकरे मिली हूंगी हम चालेंज करते हैं केंदर सरकार को कि हमारे 17 महिने में उससे ज्याधा अगर भारत सरकार ने नौकरी दिये तो बताओ अगर тебе लिए तो असली मुद्दiente मह violence महें कम हुई ना किसानों की समस्या को एनों ने दूर किया और खास तẫn बिहार को आगे क्योंकि यह सब का मानना है पिछले राज बिहार के अलावा भी और भी पिछले राज है अगर बिहार जैसे राज जी अगर आगे यह बहाने में सयोग नहीं करेंगे तो भारत कैसे आगे बढ़ेगा दूसरी बात 40 में से 49 सीटे इनको मिला पिछले बार यह 49 सांसदों ने अपने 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 लोग सबाद छेत्रों में कौन सा ऐसा काम कर दिया कौन सा ऐसा कार खाना केंदर सरकान ने यहां लगवाया हम लोग सत्रा महिने थे तो पच्छास हजार करोर का एम यू निवेश जो है इन्वेस्टमेंट उसका हम लोगों ने करवाया था जो यहां इन्वेस्टर मीट हुआ था लालू जी जब केदर मंद्दी तर कई कार खाने रेलवे के यहां दिया नब्य हजार करोर का मुनाफ़ा दिया कूलियों को पर्मनेंट किया कुल्धर किया हर बजट में किडाया भाड़ा जो होता था उसको कम किया गरीबों के लिए गरीब रत निकाला बिहार के लिए कई स्टेशन टेशन होल्ट इस ले काई ने दित तो यह काम तो बताना पढ़ेगा कि रागा चाहें तो फ्नाफ़ भी बात करें घ्रीकर रही उनका मूँ है उनकी बात है लेकिन हम तो भाई जो हकीकत है जो सच्चाई है जो जनता की बात है उसी को हम कहेंगे तो बिहार जो है हम लोग पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है बिहार जो है देश को दिशा दिखाया है हमेशा इस बार भी मुख्यमंत्री जी चले गए हो लेकिन बिहार की जनता वहीं खड़ी है भाजपा करो करो कि अब दे दिया जाएगा आप तो अब तो होएगा आपके अज बंबे में हैं राहुल गांदी जी न में मंत्रन दिया था तो आज हम लोग जा रहे हैं सत्रा महिने में कोई पेपर लिख हुआ था क्या और इसी को कहते हैं असल माफिया राज अदबुद है भाई सरकार बदलते ही भाजपा जैसे आगी सरकार में एडमिट कार्ट के पीछे आंसर लिखा हुआ है देश में ऐस अधर दिनों के अंदर 2,00,000 को निफ्टी पत्र हम लोगों ने बाटा एक पेपर लीक हुआ दो बता दो लेकिन इनके राज आते ही आते फिर से वही पेपर लीक भाजपा का जहां राज रहां वहां पेपर लीक यूपी में पेपर लीक मंद्य प्रदेश से लेकर के हर सीर पटवारा कब तक हो जाएगा?